स्वान एनरजी के शेरों में हालिया तेजी का मुख्य कारण उनकी शिप्यार्ड Reliance Naval and Engineering Limited का संचालन दोबारा शुरू होना है इस शिप्यार्ड ने भारतिय कोस्ट गार्ड के राज रतन नामक तेज गश्ती जहाज की मरम्मत का काम तै समय से पहले सफलता पूर्वक पूरा किया यह प्रोजेक्ट सितंबर 2024 में शुरू हुआ था और नवंबर 2024 के अंत में पूरा हो गया इस सफलता के साथ कमपनी ने अपनी क्षमताओं को साबित किया है और धविशे में शिप बिल्डिंग के क्षेत्र में भी विस्तार की योजना बनाई है स्वान एनर्जी के शिप्याड में भारत का सबसे बड़ा ड्राइ डॉक है जो 622 मीटर लंबा और 65 मीटर चोड़ा है यहां आधनिक उपकरण और तकनीक मौझूद है जिससे बड़े और जटिल जहाजों की मरमत और निर्मान संभव है इसके अलावा कमपनी ने भारी इंजीनियरिंग और समुद्री जहाज निर्मान के लिए अपनी योजनाओं की घोशना की है यह उनके व्यवसाए में एक नया और बड़ा कदम है जो उन्हें भारतिय समुद्री उद्ध्योग का प्रमुख खिलाडी बना सकता है इसके अलावा कमपनी ने अन्य क्षेत्रों में भी अच्छा प्रदर्शन किया है जैसे टेक्स्टाइल, LNG स्टोरेज और रियल एस्टेट इन क्षेत्रों में उनकी लगातार व्रिध्य ने निवेशकों का भरोसा बढ़ाया है पिछले दो वर्षों में कमपनी की आय में दस गुना व्रिध्य हुई है जो उनके मजबूत प्रबंधन और नई रणनीतियों का परिणाम है कुल मिलाकर शिप्याड के संचालन की बहाली और कमपनी की बहु आयामी रणनीतियां स्वान एनर्जी के भविश्य को उज्ज्वल बना रही है निवेशकों के लिए यह कमपनी इस समय आकर्शन का केंद्र बनी हुई है